हेलो गाईज आप लोग कैसे हैं अभी गर्मी इतनी बड़ी हुई है सो एकदम लूक जैसा हवा चल लए है लेकिन इस गर्मी के सीजन में गर्मी वाले फ्रूट्स भी मार्केट में आने शुरू हो गया है और इसमें कच्छे आम तो अभी हर जगा मार्केट में मिल लेकिन अ नहीं खटमिटी बनता है अचार बनता है आम पन्ना बनता है इसका चोकलेट केंडी बहुत तरह की रस्पी बनाते हैं तो आज भी हम इस आम से दो तरह की रस्पी बनाएंगे और दोनों ही बहुत टेश्टी रस्पी बनाएंगे आज हम आम को उबाल कर रस्पी बनाएंग तो हम भी जब मार्केट गये थे तो हमने हाफ केजी आम ले लिए अभी चोटे साइज का ही आम मिल ला है तो इसको हम अच्छी तरह से धोलिए अब हम कुकर में उबलने के लिए डाल दिये जब हमने चार सीटी लगाई तो देखे कुछ कच्छे थे तो फिर से दो-तिन सीटी और लगा दि और अब देखे इसका क्या हुल हो गया है यह कुकर में ही फट-फट और इसके पल्प निकल गए तो हमने उस पल्प को निकाल कर चनी में अच्छी तरह से दावाकर उसमेंसे पानी निकाल लिये अब यह गरम है तो हम इसे पाँच मिन하면 के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दिये और फिर हम चम्मच की मदद से इसमें से सारे पल्प निकाल लिए हैं क्योंकि आम जब बहुत ज्यादा पक गया और यह फट गया तो हम इसको छील कर तो निकाल नहीं सकते थे तो कुछ पल्प मेरे बरबाद हुए लेकिन फिर भी हमने अच्छी तरह से और आमु ऐसे भी बहुत छोटे थे अभी यहां पर बरे बरे आम नहीं मिले हैं तो सारे पल्प को निकाल लिए और हम जो रेस्पी बनाएंगे इसका वो खटी मिठी बहुत ही टेस्टी होगी और बच्चों के लिए तो यह फैबरेट रेस्पी है तो जिस तरह से हम बहुत करेंदे को interpret अनलोहोंट बहुत पसंद करेंगे तो आव हमें से स embora नहीं है तो मिक्सी को किस अब हम नहीं साथे अब हम मांसाले डालेंगे तो यह सब्सब्स फी नहीं मां नाम एक चम मील के पूदिने के पते अच्छी तरह से धोकर और डाल दिये हैं पूदिना का पत्ता हो तो जरूर डालेगा आम पूदिने का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अब हम इसको खुब अच्छी तरह से ग्राइम कर लेते हैं इस टाइम हम इसमें पानी नहीं देते हैं तो बहुत ही अच्छा पेश्ट बन कर तयार हो गया है अब हम इसको निकाल लिए हैं आप अगर ज्यादा मीठा पसंद करते हो तो आप चीनी अपने हिसाब से दीजिएगा हमने जितना पल्प था उसे साब से एक कप चीनी सही था तो हमने डाल दिये अब हम इसमें एक चमच भूने हुए जीरे का पावडर मिलाते हैं तो जीरा बहुत महीन पेश्ट नहीं है यह हमने थुरा सा दरदरा ही पीसे लिए थे इन सब को मिक्स कर लेते हैं और अब बहुत टेश्टी मिक्चर बन कर तयार हो गया है अब हम इसे सर्फ करते हैं तो हमने एक ग्लास में कुछ आईस क्यूब लिए दो चमच हमने पल्प के आम पन्ना के पल्प को डाले अब हम इसमें पानी दे रहे हैं अगर आप अपने ल थोड़ी सी काली नमक डाली क्योंकि हमने पानी एड़ किये तो नमक का टेश्ट थोड़ा कम हो गया और इसमें हम गुंद कटीरा डालते हैं क्योंकि ठंधा में ये डालने से पेट बहुत ही ठंडा रहता है आपके पास हो तो जरूर डालिए नहीं तो जीया सिट्स या सब इसमें लाकर हम बना सकते हैं अब कुछ पल्प का हम दूसरी रेश्पी बनाते हैं तो हमने इस पैन में इसे डाल दिये हैं अब इसको हम पकाएंगे तो जब ये पक जाता है तो इसका कलर चैंज होने लगता है छोटे-छोटे से इसमें देख रहें बबल साने शुरू हो जाते हैं और इसका चैंज कलर चैंज होने लगता है तो आप जब देख लिजिएगा तो इसका कलर चैंज होने लगा और फिर जो हम इसमें चीनी देती तो वो साइड से पकरने लगता है पैन में तो आप इसको उतार लिजिएगा अब हम इसको एक थाल पर थोड़ा सा ते जो कर यह बना लिया इसको गोल गोल फोल्ड करके और कट कर लिया और फिर चीनी के पाउडर में इसे अच्छी तरह से कोट कर लिया तो यह बहुत ही टेस्टी हाजमोला की तरह लगने लगा आप इसको अच्छी तरह से धूप में सुखाईएगा तो यह आम पापर बन कर तय यार होगा और उसे अब बहुत दिनों तक रख सकते हैं लेकिन मेरा थुरा कच्चा कच्चा रहा गया था क्योंकि हमने दूप नहीं दिखाई तो इस तरह से हम बना लिए लेकिन ये भी बहुत ही टेस्टी बना मेरे बेटा को तो इतना पसंद आया क्योंकि ये चीनी में हो गया तो वो एक ही बार में बैठ कर पूरे खा गया तो बाइगाई जी दूसरी रस्पी